हेलो दोस्तों तो आज हम एक नया चेप्टर सुरू करेंगे जिसका नाम है वैदुत धारा जिसको हम इलेक्टिसिटी नाम भी देते हैं ठीक है यह चेप्टर हमारा काफी इंपोर्टेंट चेप्टर होता है इसमें बहुत सारी बातें अपने को सीखने को मिलती हैं तो देख हम चलते हैं और इस चेप्टर के बेसिक को समझते हैं जैसे हमें समझना है आवेस के बारे में क्योंकि जो भी नवटंकी होती है वह आवेस को ही लेके होती है आवेस अगर रुका हुआ है तो वैदुधारा प्रवाहित नहीं होती है आवेस अगर चल रहा है तो वैदुध से चल रहा है तो आवेश वैदुदारा प्रवाहित नहीं होती है तो इसी चीज को सीखना है लेकिन अपन सबसे पहले इसमें समझते हैं कि आवेश आकिर होता क्या है यह उत्पन कैसे होता है तो देखिए अगर हम आवेश की बात करें तो हम यह कहेंगे कि जिन वस्तूओं म होती है और जिसके कारण आवेशित होती है वही होता है ठीक है तो देखिए इस चीज को बड़ा समझना मतलब की केवल महसूस किया जा सकता है इसको आप देख पाएं यह देख नहीं पाएंगे आप केवल फील कर सकते हैं इसको और आप यकीन मानिए कि यह जो चेप्टर ह आप पढ़ना केवल महसूस कर सकते हैं ऐसा हो रहा है लेकिन क्यूं हो रहा है यह आपको पता नहीं चलेगा यह आपको पढ़ना पढ़ता है और इसमें एक और इंट्रेस्टिंग बात होती है कि ना दिखते वे भी यह पढ़ने में मजा आता है तो सबसे पहले हम इसमें आवेशित होता क्या है तो हम यह कहेंगे कि जिन पदार्थों में में हलकी वस्तूओं को हलकी वस्तूओं को आकर्सित करने का गुण होता है आकर्सित करने का गुण होता है आकर्सित करने का गुण होता है आवेशित कहलाती हैं आवेशित को अपन बोलते हैं इलेक्ट्रिफाइड शॉर्य इलेक्ट्रिफाइड या इसी को बोला जाता है चार्ज्ट कहते हैं ठीक है देखिए अगर हम आवेश के बात करें तो कोई भी चीज हो कोई भी वस्तू हो हर एक वस्तू में आवेस होता है ठीक है लेकिन आवेस होता है लेकिन वो उत्पन कैसे किया जाता है मतलब ऐसे समझे कि इसके अंदर आवेस है लेकिन इसको एक्टिव कैसी किया जाता है यह एक्टिव हो तो उसके लिए कई तरीके होते हैं जैसे एक्टिव हो गया है लेकिन इसमें रगणने के बाद आखिर क्या हुआ है तो आप इसमें देखते यह दिखता है हैं मतलब smrawn experiment के थ्रू देखा गया कि यहां पर क्या हो रहा है कि इसके कुछ वेस इसमें चले गए यह सकते हैं कि इसके कुछ सिफ में चले गए हमने कहा कि इस पता नहीं है लेकिन कुछ fixed example में होते हैं जिसके थूठ जो experiment के थुरू पता लगाया गया कि किसमें आवेस قईया है और किसमें आया है तो अब इसी चीज को समझे है हम यह कहें कि आवेसित समझ गे जिन वस्तूओं में अलग वस्तूओं में यानि कि जिन पदात्थों में छोटे छोटे वस्तुओं को या हलकी वस्तुओं को आकरसित करने का गुन होता है आवेसित कहलाती है या आवेसित कहते हैं ठीक है अब समझे कि जो कोई भी पदार्थ हो जैसे यही है यह आवेसित कैसे होगा यह आवेसित कैसे होगा तो यहां पर एक एक्जामपल के थुरू हम आपको ऐसे रगड़िए माल लीजिए कि यह कांच की छड़ है और यह रेसम है इन दोनों को आपस में रगड़िए ठीक है जब रगड़ेंगे तो चार्ज प्रोडियूस होगा ठीक है इसी तरीके से आप एबोनाइट की छड़ को फ्लानेन या बिल्ली के खाल से रगड़िए एब इसी तरीके से आप नूस की छड़ को जब बिल्ली की खाल से रगड़ते हैं देखें यहां पर हमने नाम लिया कि एक था आपका कांच की छड़ कांच की छड़ था एक आपने देखा यहां पर कि आपनूस की छड़ है आपनूस की छड़ हुआ क्या यहां पर हमने एक को रगड़ा रेसम से और एक को रगड़ दिया बिल्ली के खाल से देखें हुआ क्या कि जब मान लिजे की इसको हम आपनूस इसको मान लिजे की कांच की छड़ है और इसको हमने रेसम से रगड़ दिया ये आपके आबनूस की छड़ है इसको हमने बिल्ली के खाल सरगर दिया तो हुआ क्या कि जब दोनों को पास मिले गए तो दोनों आकरसित हो गए और आप इस चीज को समझेगा कि अगर similar type के charge होंगे तो दोनों एक दूसरे को प्रतिकरसित करेंगे और अलग अलग आवेसित वस्तु में होंगी वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगी यानि आकरसित करेंगी हुआ क्या यहां पर कि ये और ये एक दूसरे को आकरसित कर रहेंगे इसका मतलब इसमें से कोई न कोई धानावेसित होगा और कोई न कोई रिडावेसित यानि किसी न किसी के उपर करने का ये तरीका था कि एक बार हम कांच कि छड़ को एसे डिए दूसरे बार हम क्या कि आपनूस की छड को बिल्ली के खाल से रगड दिए जब ऐसा देखने को मिला मतलब ऐसा हुआ तो इसके बाद यह देखने को मिला कि इसके ऊपर पॉजिटिव और इसके ऊपर निगेटिव चार्ज उत्पन हो गया ठीक है अब जराना इसी चीज को आगे समझे इसी चीज को हम फिट से समझते हैं देखें और एक अच्छा एक बात और है कि ऐसा नहीं होता है कि हम किसी से कुछ भी रगड़ दें तो वही वही उत्पन होगा अगर हम कांच की छड़ से किसी और चीज को रगड़ते तो हो सकता है कि कांच की छड़ निगेटिव हो जा और वो पॉजिटिव हो जाए ऐसा हो सकता है ठीक है त किसके उपर positive और किसके उपर negative है सब कुछ पता ही नहीं चल रहा है तो ये सब experimental data होंगे तो इसमें आप कुछ भी नहीं कर सकते आपको जो भी पताया जाएगा वो बस आपको समझना है ठीक है? चलिए अब आगे इसमें समझते हैं अब हम बात करते हैं आवेस के प्रकार की आवेस के प्रकार यानि हम बात कर रहे हैं टाइप ओफ चार्ज टाइप ओफ चार्जेस के बारे में देखे जब हम बात कर रहे हैं चार्ज के बारे में यानि आवेस के टाइप के बारे में तो एक होता है आपका धनावेस, जिसको हम बोलते हैं positive charge, जिसको positive charge बोला जाता है, ठीक है, और इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं, positive charge इससे भी देखायें, मतलब denote किये जाता है, एक होता है आपका radio-wasted charge, यानि कि जिसको radio-waste बोलते हैं, एक होता है आपका रिडवेस जिसको हम बोल देते हैं निगेटिव चार्ज निगेटिव चार्ज हम ये बोल देते हैं और इसको दिखाया जाता है इससे ये हो गया आपका निगेटिव चार्ज ठीक है तो अगर हम आवेस की बात करते हैं तो आवेस को डो category में divide किया गया है, एक positive charge दूसरा negative charge ठीक है, positive charge को आप ऐसे दिखाएंगे, negative charge को आप ऐसे दिखाएंगे, ये भी denote करने का एक तरीका होता है, ठीक है, अब ये समझते हैं की positive charge कब उत्पν होता है और negative charge कब उत्पन होता है, तो देखिए, जब आवेस एक वस है आवेस क्या हुआ जो इसके अंदर बहुत सारे आवेस थे उसमें से आवेस इसकी तरफ गए है ठीक है जब जिसमें से आवेस निकलता है वो पॉजिटिव होता है और जिसमें जाता है वो निगेटिव होता है कमाल की चीज यहां पर है तो हम यह कहेंगे कि अगर इसमें से आवेस ऐसे गया है मतलब हम चार्ज की बात कर रहे हैं इसमें से इसमें गया है तो हम यह कहेंगे कि यह कैसा होगा निगेटिव यह सॉरी पॉजिटिव होगा तो हम यह कहेंगे कि जिस से आवेस दूसरी वस्तु पर जाता है वो क्या होता है पॉजिटिव चार्ज और जिस पर जाता है अपन यह कहेंगे कि अगर यह निगेटिव है यह बी वाला निगेटिव हुआ तो इसका मतलब यह कहेंगे कि जिस पर जिस पर आवेस जाता है जिस पर आवेस जाता है वो कैसा होता है निगेटिव बात समझ में आई तो पॉजिटिव निगेटिव का तो आपको समझ में आ गया इसके बाद अब बात करते हैं कि जो पॉजिटिव चार्ज और निगेटिव चार्ज है इनका नेचर कैसा होता ह अगर एक दूसरे के करीब लाते हैं, तो इनका नेचर यानि की प्रकिर्ती कैसी होती है, तो अब हम इनके प्रकिर्ती के बारे में बात कर लेते हैं, यानि आवेश की प्रकिर्ती, यानि हम बात करने वाले हैं नेचर ओफ चार्ज के बारे में नेचर ओफ चार्ज यानि आवेश की प्रकिर्टी इसके बारे में समझिएगा अगर कहें यहाँ पर कि समान प्रकिर्टी के आवेश है हम कहेंगे समान अगर समान प्रकिर्ती के आवेश हैं तो समान प्रकिर्ती के आवेश हैं कहने का मतलब कि अगर पॉजितिव और ये पॉजितिव पास में आजाएं निगेटिव निगेटिव पास में आजाएं इसको हम बोलते हैं रिपल्सन ठीक है अगर यहीं पे बीपरीत प्रकीरती के आवेस हैं अगर बीपरीत प्रकीरती के आवेस हैं कहने का मतलब कि एक पॉजिटिव दूसरा निगेटिव या दूसरा निगेटिव और एक पॉजिटिव तो जब बीपरीत प्रकीरती के आवेस ह तो यहां पर होता है आकरसड जिसको बोलते हैं अपन अट्रेक्शन जिसको हम बोल देते हैं अट्रेक्शन बात समझ में आ रही है तो यहां पर हम क्या बोलते हैं कि समान प्रकृति के अगर आवेस हैं तो रिपल्सन यानि प्रतिकर्शड होता है बीपरीत प्रकृति के आव हैं तो वहाँ पर क्या होगा आकरसड यानि अट्रेक्शन होता है कहानी समझ में रही है तो देखे यह बेसिक बेसिक सी बाते होती है ठीक है इसे आपको बस ध्यान रखना है कि ऐसा होता है अब ज़रा इसके बात अपन समझ लेते हैं कि जो चार्ज होते हैं वो कितने तरीके से प्रोडिउस किया जा सकता है देखे यह आपके बुक में अभी जितना हम बता रहे हैं उतना है नहीं यह आपको पहले ही पढ़ा दिया जाता है मतलब जब छोटे होते हैं क्लास 7th 8 में मतलब 6th 7th 8 में उसी टाइम यह कुछ बातें आपको सिखा दी गई होती हैं लेकिन कि अपने को याद गहा रहता है ना याद नहीं होगा लेकिन वही चीज्जा हम आपको बता रहे हैं एक्च्छल में देखे कारण यह हैं न कि अगर यह हम आपको नहीं बताते तो हो सकता है कि कुछ बच्चे ऐसे हो जिनको नव पता चले लेकिन अब जाब बेसिक से आप तो आप जादा अच्छे तरीके से समझ पाएंगे ठीक है देखिए क्या होता है कि जो हम आज के समय की बात करें आप बहुत पढ़ने में अच्छे मतलब बहुत आपके मांक्स अच्छे नहीं आ रहे हैं यह बहुत जादा डिपेंड नहीं करता है आपके future को लेके लेकिन क् चीजे सीखनी होती है और जब आप चीजों को सीखते हैं समझते हैं तो मांक्स अपने आप आ जाते हैं बात सुझ में आ रही है तो जैसे माल लिया किसी चीज को किसी question को अगर समझा जाए महसूस किया जाए कि ऐसा होता है अगर आप जानने की कोसिस करते हैं कि ऐसा हो रह है या क्यों हो रहा है कैसे हो रहा है तो जब आप चीजों को सीखते हैं न तो आप exam में वही चीज अपने हिसाबसर बहुत बहुत तरीके से लिख आएंगे तो आपके मांक्स अपने आप इंप्रोव हो जाते हैं लेकिन आप चीजों को सीखने के कोसिज करिए आप देखिए मैं बताओं आपको हैं आज के समय में अगर हम बात करें कि गोर्मेंट जॉब तो पताओं जोब सेयंगे आप किसी के हां नौकरे कर सकते हैं खुदका एमपायर खड़ा नहीं कर सकते यह दावा है आप ऐसा नहीं कर सकते आप तो आप क्या करिए आप चीजों को सीखिए सीखने के बाद उसे अप्लाई करिए जब ऐसा आप करेंगे तो धीरे धीरे आपकी यादत बनेगी और आप एक दिन चल के बहुत ही अच्छे मतलब की ग्यानी परसन बनेंगे उस दिन आ अगर आपको सरकारी नौकरी नहीं मिल लेकिन आप न कुछ बड़ा करने की नहीं सोच आप बड़ा करने की सोच ना खुद की दुनिया बनाओ मासोईना रही है तब जाके आप बहुत बड़े आदिमी बनोगे मतलब अगर करोणों अरबों खर्वों का सपना अगर आप देख रहे हो तो आपको ऐसे मूव करना होता है ऐसे नहीं ठीक है ऐसे नहीं देखो बीना पढ़े तो आप कुछ करी नहीं सकते बीना जब जरूरी है पढ़ने से ओलिज गेन होता है आपко दिमाग अपन होता है अब जब दिमाग उपन होता है तो हम लाइट में कुछ भी कर जाएंगे मतलब जो चाहते हैं वो कर जाएंगे इसके लिए क्या जरूरी होता पढ़ना अच्छे से पढ़ना चीजों को समझना महसूस करना अगर आप मानलों कि 3 घंटा भी अगर पढ़ते हो न तो 3 घंटा आप अपना पूरा का पूरा दो मतलब आप 3 घंटे में अगर पढ़ाई कर रहो तो किवल पढ़ाई करो इसके अलावा आपकी कोई अदर एक्टिविटी नहीं होनी चाहिए आप चीजों को जब भी आपके सर पढ़ाते हैं कोई भी पढ़ाता है में पढ़ाती ही चाहिए कोई भी पढ़ाता है आप चीजों से चुके तो आप गए तो ऐसा मत करिए और एक बात और है जैसे हमारे आके जो बच्चे हैं वो कुछ अलगी तरीके की सूच रख रहे हैं तो आप ऐसी सोच मत रखिए आप पढ़ाई के उपर फोकस करिए बाकी चीजे आप लाइट में कर लेंगे ऐसा नहीं कि आपका समय चला गया है जैसे आपको गेम खेलना है आपको और भी मूवीज देखनी है सब कुछ करिए लेकिन एक लिमिट में करिए और अपने फ्यूचर के ऊपर ध्यान देते हुए करिए ठीक है ना जैसे हम देखते हैं हमारे यहां कुछ बच्चे हैं तो वो पब जी फ्री फायर म देखिए मतलब हम एक चीज़ बता रहे हैं ऐसा नहीं हो सकता है लेकिन चांस यहां बहुत कम है और आप अपने फ्यूचर को लेके इस तरीके से डिस्ट्रॉइड नहीं कर सकते हैं यह फ्यूचर आपका है जब आप एजुकेटेड होते हैं अच्छे महोल में जाते हैं आ आप अपच्छा एचीव कर पाते हैं देखिए नाम भी चाहिए पैसा भी चाहिए सब कुछ चाहिए तो आपको एक एजुकेटेड परसन बनना पड़ेगा एजुकेटेड का मतलब डिगरी नहीं है आप चीजों को समझो यह टेक्निकल जमाना चल रहा है इसमें जमाने के आवेसित हम किन किन तरीकों से कर सकते हैं तो देखिए पहला तरीका होता है कि आपना दो वस्तों को ऐसे रगड़िये और जब दो वस्तों को इस तरीके से रगड़ेंगे तो दोनों की दोनों आवेसित हो जाएंगी हो सकता है कि एक के उपर आवेस जाए और एक के उपर ऐसा हो सकता है दोनों आवेसीत हो गई ठीक है मतलब ऐसा हो सकता है दूसरी चीज़ होती है कि केवल टच करा कि हम रगल नहीं रहें हम केवल टच करा रहें और टच कराने वाले को बोलते हैं असपर्स द्वारा या इसको बोला जाता है चालन द्वारा असपर्स द्वारा या लड़के को देखे तो जो ना अंदर से जो फिलिंग उत्पन होती है ना मतलब आपके अंदर वह फिलिंग जो उत्पन हो गई वही चार्ज माल लीजिया वही आवेस माल लीजिए तो प्रेरण द्वारा आवेसित ऐसे ही किया जाता है तो तीन तरीके होते हैं, यह सब scientific research, मतलब यह सब scientific experiment है, यह experiment के through देखा गया है, तो हम यहाँ पर रखते हैं कि वस्तूओं को आवेसित करने का तरीगा है, वस्तूओं को आवेसित करने का तरीगा, देखें, पहला है घर्चड द्वारा, हम दो वस्तूओं को या वस्तूओं को हम घर्चड द्वारा आवेसित कर सकते हैं, या चार्ज कर सकते हैं, ठीक है, तो हम यह लिखेंगे कि charging by, charging by friction, यानि friction द्वारा वस्तूओं को आवेसित करना, दूसरा हमारा है, यहां पर अस्पर्स द्वारा, या इसी को बोलते हैं अपन चालन, चालन द्वारा, अस्पर्स द्वारा, इसको बोलते हैं, charging by conduction, ये बोला जाता है, ठीक है, तीसरा होता है हमारा प्रेरर द्वारा, इसको बोलते हैं, charging by induction, तो charging by induction ये होता है, तो आप ये समझ गया है कि वस्तूओं को हम तीन तरीके से आवेशित कर सकते हैं गर्सर द्वारा यानि चार्जिंग बाई फ्रिक्शन स्पर्स या चालन द्वारा चार्जिंग बाई कंडक्शन या प्रेरर द्वारा चार्जिंग बाई इंडक्शन इस तरीके से हम वस्तूओं को आवेशित कर सकते हैं ठीक है? चलिए ये तो समझ गया अब चलिए इसके बाद अपना देखते हैं कि वैदु धारा क्या होती है अच्छा उसके पहले हम थोड़ी सी चीज़ें आपको और समझा देते हैं ठीक है? चलिए समझ जैसे किसी भी वस्तूओं की बात कर लिजिए किसी भी वस्तूओं की बात करें तो हर किसी वस्तूओं के पास आवेश होता है ठीक है? किसी में फ्री होता है मतलब एकदम लखहरे होते हैं और किसी में लखहरे नहीं होते हैं उनके मम्मी पापा इस्ट्रिक्ट होते हैं आप इस तरीके से समझ सकते हैं ठीक है कि कि किसी के मम्मी पापा इस्ट्रिक्ट होते हैं और किसी के एक मिनट यार हाँ जी चलिए तो हम यह आपसे बता रहे हैं कि जैसे हर वस्तु के पास जैसे अगर देखा जाए तो इसमें भी आवेस है, इसमें भी आवेस है, हमारे सरीर में भी आवेस है, गड़ी में भी आवेस है, बोर्ड में भी आवेस है, सम्में आवेस होता है लेकिन आवेस जो होते हैं उनके move करने के हिसाब से उनके चलने के हिसाब से उनके गती के हिसाब से ही उसमें धारा प्रवाहित होती है तो जो आवेश होते इसके अंदर भरे पड़े हैं थीक है भरे पड़े हैं अब यहाँ पर देखा जाता है कि अगर हम जिन में धारा प्रवाहित की जा सकती है उनमें जो आवेश होते न वो लखैरे टाइप्स के होते हैं मतलब एकदम से जीधर मर्जी उधर मुव करें उनके उपर कोई भी कंट्रोल नहीं होता है लेकिन अगर हम समझें कि क्या इससे जैसे अगर लोहे की बात करें इसको तो लोहा के अंदर क्या होता है या कॉपर या ऐलमूनियम ऐसे वायर के पास क्या होत तो उसके अंदर रैंडम मोसन होता है लेकिन अगर इसके अंदर बात करें आवेस तो है लेकिन इसके अंदर उतने अच्छे से रैंडम मोसन नहीं होता है इसके अंदर जो आवेस होते हैं वो अच्छे से जा सकते हैं इसके बीच में कोई भी बैरियर नहीं होता है यह कि अगर जिन वस्तूओं से धारा प्रवाहित की जा सकती है उनमें जो इस आवेश की गती होती है वो रैंडम होती है फ्री होती है अच्छे से होती है ठीक है लेकिन जब तक इससे बैटरी न जोड़ा जाए तब तब तक यह एक प्रॉपर डायरेक्शन में मूव नहीं करते है तो बस अब बातों को समझियेगा यहां पर ठीक है हमने क्या किया यहां से एक जोड़ती इस तरीके से ठीक है अब जब बैटरी जोड़ देते हैं तो होता क्या है कि इसमें बैदुधारा प्रवाहित होने लगती है हम यहां पर माल लें कि यह ऐसे कुछ है ठीक है और यहां से जितने भी आवेस ऐसे पास करेंगे मतलब उतना ही जादा इसमें धारा प्रवाहित होगे देखिए आपने बहुत जादा इसको गंभीर हो के मत समझेगा हम बस आपको एक बार बता रहें कि ऐसा होता है क्योंकि हमारे सेल बस में ये चीज़ दिखाया ने गया है ये 12 में दिखाया गया है लेकिन कहने का मतलब है कि जब आप चीजों को देख पाएंगे तब तो समझ पाएंगे ना है कि नहीं है चलिए अब आते हैं कहानी पे हम लिखेंगे कि वैदु धारा आखिर होता क्या है वैदु धारा जिसको बोलते हैं इलेक्ट्रिक करेंट इलेक्ट्रिक करेंट ये बोला जाता है ठीक है अब यहां समझेगा हम ये कहते हैं कि आवेश प्रवाह की दर को धारा कहते हैं माल लिजे यहां से ती समय में क्यू आवेश प्रवाह ही थो रहा है तो अब यहां पर समझेगा जो आपकी धारा होगी धारा को हम आई से दिखाएंगे ये होता है आवेश प्रवाह की दर यानि कि आवेश बटे में समय आवेश बटे में समय आपका ये होता है ठीक है यानि आई इस इक्वल्स टू अगर आवेश को क्यू माल लिया जाए और समय को टी माल लिया जाए तो आई इक्वल्स टू क्यू बाई टी ये आपका होता है अब यहां पर समझिएगा कि यहां से क्या चीज प्रवाहित हो रहा है जो आवेश है वो क्या है तो यहां पर बहुत सारे इलेक्ट्रोंस होंगे जो जा रहे होंगे तो हम माल लेते हों इलेक्ट्रों की संख्या एन होगी और एन क्या इलेक्ट्रों एन इलेक्ट्रों की यह क्या है संख्या और यह क्या है इलेक्ट्रों है तो यही आवेश होता है यही एक्वल्स में इसी को क्या बोलते हैं आवेश बोलते हैं तो यहां पर आप चाहें तो I equals to Q by T और Q के प्लेस पे आप लेख सकते हैं N E by T तो आप से ये question पूछ सकता है यहाँ पर कि अगर माल लिजिए कि इतने समय में धारा इतनी प्रवाइत हुई तो बताईए कितने electron यहां से गुजरे हैं इतने समय में कितने electron गुजरे हैं अधारा मालो कुछ दे दिया हो तो इस तरीके से ये question हम से पूछ सकता है ठीक है अच्छा यहाँ पर आप ध्यान से अप चीजों को समझेगा जब इतना बता दिये तो थोड़ा और आगे बता रहे हैं ये समझी आपका chapter सुरू हो गया है देखिए यहाँ पर अगर बात किया जाए तो यहीं पर खीजों को समझ लीजिएगा ये battery का positive terminal और ये negative होता है ठीक है ये धनात्मक सीरा होता है ये रिडात्मक सीरा होता है छोटा वाला जो आपका होता है इसको बोलते हैं रिडात्मक सीरा इसको ये बोला जाता है और इस वाले सीरो को बोला जाता है धनात्मक इसको बोलते हैं धनात्मक सीरा ठीक है ये धनात्मक सीरा ये रिडात्मक सीरा अब समझ येगा जो हम बोल रहे हैं कि जो धनात्मक सीरा से जोड़ा होगा ना जो ये कुछ भी तार माल लीजिए तो ये पॉजिटीव भी रहेगा और जो रिरात्मक वाले से सीरा जुड़ा होगा वो रिरात्मक रहेगा तो पॉजिटीव वाले को हम आवेज की नहीं बात करें हम सीरे के भी बात कर रहे हैं यह हो गया है इसको बोला जाता है पॉज और इसको बोला जाता है आपका निम्न विभव ये नाम दे देते हैं इसको बोला जाता है low potential और इसको क्या बोलते हैं high potential टीक है तो ये चीज़ समझियेगा कि positive वाला बड़ा वाला होता है और negative वाला छोटा वाला positive से जो इस star का सीरा जुड़ा होगा वो positive यानि कि high potential उच भी भव और जो negative वाले से सीरा जुड़ा हुआ उसको निम्र भी भव या negative potential या low potential ये नाम दिया जाता है ठीक है बात समय में आगे आगे की जरा अब कहानी समझिये गए यहां पे ये कुछ important points होंगे जो आपको ध्यान रखने होंगे ठीक है धारा किदर प्रवाहित होगी तो धारा हमेशा high potential से low potential की तरब प्रवाहित होती है तो इसमें पहली बात याद रखिएगा कि धारा उच बिभव से निम्न बिभव की और प्रवाहित होती है किसकी बात कर रहे हैं धारा की ठीक है यह हो गया अब दूसरा point समझे है अच्छा धारा के बारे में बात हो गई इसमें यह जानना चाहते हैं देखिए इस तार के अंदर पॉजिटिव चार्ज भी होता है और निगेटिव चार्ज भी होता है इसके अंदर किसी भी तार के अंदर निगेटिव चार्ज और पॉजिटिव चार्ज दोनों उपस्थित होते हैं अब हमें यह समझना है कि जो निगेटिव, पॉजिटिव, यह है न, यह किधर की तरफ मूव करेंगे, किधर की तरफ मूव करेंगे, अपने को अब यह समझना है, ठीक है, यह जिस, तो यहां पर ध्यान रखिएगा, कि जैसे ही इसमें धारा प्रवाइत होती है, तो जितने भी पॉजिटिव चार्ज है जितने भी पॉजिटिव चार्ज हैं, वो सभी धारा के दिशा में प्रवाइत होते हैं, और जितने निगेटिव चार्ज होते हैं, वो धारा के बीपरी दिशा में प्रवाइत होते हैं, तो अगर मान लीजिए धारा इधर प्रवाइत हो रही है, तो पॉजिटिव धानावेस किदर प्रवाइत होंगे तो धारा की दिशा में और जितने भी निगेटिव चार्ज यानि की रिडावेस होंगे वो धारा के बीपरी दिशा में प्रवाइत होते हैं तो यह चीज आप समझ गए तो हम यहाँ पर यह कहते हैं कि धारा उच बिभव से निम्न बिभ हवेस होता है वो धारा के बीपरित दिशा में प्रवाहित होता है कहानी समझ में आई तो यह हो गया अब जरा ना इसमें एक चीज और यह आपको याद रखना है यह अपने से पूछेगा और अब ऐसा नहीं कि आप समझ नहीं पाएंगे आप सारी बातों को अब समझ चुके है कि इसका बेस बेस सब हो गया अब हम बहुत अच्छे से इस चेप्टर को समझ सकते हैं देखिए इसके बाद हम बात करें जरा तो अभी हमने देखा था कि आई इस इक्वस्टू क्यू बाई टी होता है या इसी को बोल सकते हैं एन इपन टी यहाँ पर एन क्या है यहाँ पर इलेक्ट्रोनों की संख्या इलेक्ट्रोन्स की संख्या यह है यहाँ पर एन इलेक्ट्रोनों की संख्या है यहाँ पर क्या है यह को बोलते हैं इलेक्ट्रोन यह क्या है इलेक्ट्रोन यह दे रखा है टी क्या यहाँ पर है समय समय का मतलब टाइम यह दे रखा है ह nive ख्रिश यहां पर 20 सभत समय को हमेशा हम सेकेंड में दिखाएंगे किसमें सेकेंड में ठीक है एलेक्ट्رान जो होता है जान इसको कुलाम में दिखाते हैं ईलेक्ट्रानों की संख्या या इलेक्रान तो आप यहां से समझ यह बज़ने यह Q ही है तो अगर E को यह तो संख्या है एक दो तीन चार पांच दोस पचास सो ऐसे संख्या है ए जो है इलेक्ट्रोन की यूनिट यानि मातर क्या होता है कुलाम इलेक्ट्रोन का मातर क्या होता है कुलाम जिसको हम C से दिखाते हैं जिसको हम C से दिखाते हैं ठीक है यानि आप ये बोलने वाले हैं कि जो Q है Q का मातरख होता है कुलाम जिसको हम C से दिखाते हैं E या Q बात सही है और समय का मातरख जो होता है वो सेकेंड होता है समय का मातरख सेकेंड तो जो वैद्दू धारा है उसका मातरक क्या हो जाएगा तो हम कहेंगे कुलाम पर सेकेंड कुलाम पर सेकेंड या इसी को लिख सकते हैं आप ऐसे सी अपॉन एस या एम्पियर कुलाम पर सेकेंड को हम क्या बोल देते हैं एम्पियर हम यह नम देते हैं कुलाम पर सेकेंड या एमपियर कहानी को समझमा रही है तो यह हो गया इसका मात्रग अब यहाँ पर समझे जो एक इलेक्ट्रॉन होता है एक इलेक्ट्रॉन कितने कुलाम原 होता है तो यह आपको नो ध्यान रखना है अच्छा इलेक्ट्रॉन के बारे में बात करें तो इलेक्ट्रॉन एक रिलावेस होता है और प्रोटॉन एक धनावेस होता है तो अगर हम इलेक्ट्रॉन की बात करें और प्रोटॉन की बात करें तो इलेक्ट्रॉन एक रिलावेस है इलेक्ट्रॉन एक रिडवेस है जिसको निगेटिव चार्ज भी बोलते है और इसकी वैलू होती है 9.1 इंटू सोरी सोरी इसकी वैलू होती है 1.6 हम दरब्यमान लिख रहे थे यह होता है 1.6 इंटू 10 की पावर माइनस 9 कुलाम यह इसका आवेस होता है ठीक है अगर हम प्रोटॉन के आवेस की बात करें तो प्रोटॉन एक धनावेस है धनावेस को अपन बोलते है पॉजिटिव चार्ज इसकी वैलू होती है प्लस में 1.6 इंटू 10 की पावर माइनस 19 कुलाम तो यह आपको याद रखना है कि जो एक इलेक्ट्रॉन होता है वो माइनस 1.6 इंटू 10 की पावर माइनस 19 कुलाम के बराबर होता है और जो एक प्रोटॉन होता है वो प्लस 1.6 इंटू 10 की पावर माइनस 19 कुलाम के बराबर होता है तो ये कहानी को समझ में आ रही है तो इस तरीके से इसे समझा जाता है ठीक है तो चलिए जी अब हम क्या करते हैं हाँ पर कि इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में हम इसके आगे का पोर्शन कवर करते हैं ठीक है तो चलिए जी अम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थैंक्यू थैंक्यू